दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सबका Comic Starer चैनल पे। तो चलिए शुरू करते हैं SARVANAYAK SERIES की आठवीं कॉमिक्स SARVASHAKTI का भाग दो। पसीने पर लगी आग जैसे ही चुंबक से टकराई, नतीजा वही हुआ जो एक चिंगारी के पेट्रोल पंप पर पड़ जाने से होता है। और सिर्फ एक क्षण के सौवें हिस्से के लिए डोगा का ध्यान भंग हो गया और योद्धा ने उस क्षण का भरपूर लाभ उठाया। और इसके साथ ही दितिपुत्री दितिपुत्री योद्धा ने रात के रक्षक डोगा को परास्त करके स्पर्धा विजित कर ली है। सब गड़बड़ हो गई। पता नहीं यह कमबख्त शुंभक के पसीने में आग कैसे लग गई। परमाणु, प्रचंडा, तुम दोनों यहाँ क्या कर रहे हो? क्या हो रहा है ये सब? युगम के आदेश पर अवधि सारा वृत्तांत सभी को सुनाती चली गई। यानी यह सब इस शुंभक का किया धरा है। सिर्फ यह समझ नहीं आ रहा कि मेरे छूते ही शुंभक के पसीने में आग कैसे लग गई। यह सोमरस में पेट्रोल मिलाकर पीता है क्या? इसका संभवित उत्तर है आपके शरीर में समाहित महर्षि कणाद का दिव्य कण, जिसमें असुरी शक्तियों को नाश करने का की प्रचंड ऊर्जा है। महर्षि कणाद के दिव्य कण के बारे में जानने हेतु सर्वसहायक श्रृंखला के द्वितीय खंड सर्वदमन पढ़े। जैसे ही आपका स्पर्श शुंभक के पसीने से हुआ, दिव्य कण ने उसमें समाहित असुरी शक्तियों को नाश करने हेतु धक्का दिया। अगर ऐसा है तो डोगा के शरीर में भी तो असुरी शक्ति समाहित थी, फिर दिव्य कण ने इसे शुंभक की तरह दिवाली का रॉकेट क्यों नहीं बनाया? डोगा के शरीर में असुरी शक्ति समाहित अवश्य हुई है, परंतु डोगा खुद एक रक्षक है, जिस उसके जिस्म में पुण्यात्मा वास करती है। इसी वजह से दिव्य कण ने डोगा को नष्ट करने की चेष्टा नहीं की। यह यह सब तेरी पूर्व निर्धारित चाल थी युगम, तूने छल किया है। छल युगम ने नहीं, तुमने किया है असुरराज। वैसे भी तुम असुरों से छल के अतिरिक्त और अपेक्षा भी नहीं की जा सकती। जीवा थामो देवराज, अन्यथा खींच दी जाएगी। चेष्टा तो करके देखो। मुझे यकीन है कि आप दोनों ही अपनी सर्वसंधि भूले नहीं होंगे। गुरुदेव की हरियों वाली योजना सफल हो जाए, फिर इन देवताओं और इस युगम को नरक के खोलते तेल के कड़ाहों में फिकवा दूँगा। अगर युगम ने सर्वसंधि ना कराई होती तो इस शंभुक को ऐरावत के पैरों तले रौंद देता। अपने वचन अनुसार असुरराज शुंभक शिरोमणि योद्धा के आह्वान और उनके किसी भी एक आदेश की पूर्ति के बाध्य हैं। अब आप दोनों का कार्य संपन्न हुआ, आप वापस अपने लोक प्रस्थान करें। इंद्र और शुंभुक के जाने के बाद इस स्पर्धा में विजेता बनकर ठहरो। आप कुछ कहना चाहते हैं? मुझे रीमैच चाहिए। यदि शुंभुक बीच में बॉम्ब नहीं मारता तो इस पोंगा पहलवान को अपने दम पर हरा सकता था। मुझे एक फेयर चांस मिलनी चाहिए।
SARVANAYAK प्रतियोगिताओं के परिणाम ना ही बदले जा सकते और ना ही किसी पुनर्स्पर्धा का कोई प्रावधान है। वैसे भी पूरी स्पर्धा के दौरान योद्धा ने अपना ध्यान आधे क्षण के लिए भी भंग नहीं होने दिया था। वहीं चुंबक के धमाके से उड़ने पर एक पल के सौवें हिस्से के लिए ही सही, परंतु आपका ध्यान भंग हो गया था। SARVANAYAK प्रतियोगिताओं में अब आप दोनों एक मुकाबला समाप्त हो चुका है, परंतु निश्चित रहें, एक दूसरे की शक्तियां तौलने का मौका समय आप दोनों को अति शीघ्र देगा। मुझे बेसब्री से इंतजार रहेगा उस पल का। हम भी अधीरतापूर्वक उस क्षण की प्रतीक्षा करेंगे। इस स्पर्धा के समापन के साथ ही SARVANAYAK प्रतियोगिताओं का स्कोर बोर्ड अर्थात परिणाम पटल इस प्रकार है। दो दो स्पर्धाओं में विजय प्राप्त करके पूर्वकाल और पश्चात काल के महारथी बराबरी पर है। और अब समय है अगली SARVANAYAK SARVANAYAK प्रतियोगिता का। पर इस बार कहानी में ट्विस्ट है और उस ट्विस्ट का खुलासा होगा हमारे अगले प्रतिभागियों के आगमन के साथ। मैं अब SARVANAYAK प्रतियोगिताओं के अगले प्रतिभागियों का आह्वान करता हूँ। जंगल के जल्लाद भेड़िया और अश्वराज सम्राट अश्वराज का। किंतु प्रतिभागियों के चयन का अधिकार तो दलनायकों के पास है। निसंदेह आप सही हैं अश्वराट, और आप दोनों का चयन मैंने नहीं बल्कि आपके दल वालों ने ही किया है। डोगा और योद्धा के मूर्छित होने के दौरान जब आपको दल वालों ने आप दोनों को एक दूसरे के विरुद्ध मैदान में उतारा था, तभी आपका चयन हो गया था। ओह, यह तो अच्छा ही हुआ, पिछला हिसाब बराबर करने का मौका मिल गया। कहीं ऐसा ना हो कि हिसाब बराबर होने की जगह ऊपर चढ़ जाए। अब बगैर समय नष्ट किए हम स्पर्धा की ओर बढ़ते हैं, जो कि यहीं कालरण में ही खेली जाएगी। स्पर्धा क्या है? यह घोड़े की काठी और लगाम जो कि भेड़िया को अश्वराज पर बांधनी है, और यह पट्टा जो कि अश्वराज को भेड़िया के गले में बांधना है। आप में से जो भी पहले अपना कार्य कर पाने में सफल हुआ वही स्पर्धा का विजेता होगा। क्या? क्या? और आपकी स्पर्धा का समय शुरू होता है अब। अश्वराज अश्वराज, भेड़िया भेड़िया। वुल्फानो में बहत्तर अड़ियल घोड़ों को लगाम लगाकर उन पर सवारी करी है मैंने। आज का वह हुनर काम आने वाला है। हमने भी अश्वलोक में अनगिनत खूंखार श्वानों के गले में पट्टे डालकर उन्हें पालतू बनाया है। आज एक और सही। अश्वराज अश्वराज, भेड़िया भेड़िया। उफ, बाल बाल बचा। किसी ने ठीक ही कहा है, घोड़े की ना अगाड़ी अच्छी है ना ही पिछाड़ी। बहुत हो गया, अब भेड़िया का क्रोध दिलाने का परिणाम देखेगा तू अश्वमानव। हे भेड़िया देवता, मदद! मुझ पर लगाम कसने की तेरी इच्छा तो पूर्ण नहीं होगी भेड़िए, परंतु देवी ऐश्वर्या का यह दिव्य चाबुक तेरी जीवा को लगाम अवश्य लगाएगा।
मैं अब तक इस खुशफहमी में था कि अश्व प्राकृतिक रूप से सौम्य पशु होते हैं, इसलिए शारीरिक द्वंद्व में इस पर हावी होना आसान होगा, पर इसका बल तो अद्वितीय है। भेड़िया के वारों में बिजली की फुर्ती के साथ हिंसक उन्माद भी है, जो कि मुझ पर हावी हो सकता है। मुझे इसे वार करने का कोई मौका नहीं देना होगा। दोबारा बाल बाल बचा। सिर्फ़ शारीरिक बल से अश्वराज से नहीं जीता जा सकता, बुद्धि लगानी होगी। इसकी अश्वगति, इसकी फुर्ती, इसकी चपलता का मुकाबला नहीं किया जा सकता। यदि इससे जीतना है तो इसकी फुर्ती, इसकी चपलता को इसकी कमज़ोरी बनाना होगा। इस पर काठी अब तक नहीं लगा सकता जब तक इसके ऊपर सवार ना हो जाऊँ, और सवार ये मुझे अपने ऊपर नहीं होने देगा। मुझे इसके शरीर की हल्की सी हरकत पर भी नज़र रखनी होगी। अगर यह मुझ पर सवार हो गया तो मैं कुछ नहीं कर पाऊँगा। मुझे पूरी सावधानी से काम लेना होगा। यह शायद मेरी आखिरी मौका है। अगर मैं इस बार चाबुक चूक गया तो अश्वराज को काबू नहीं कर पाऊँगा। तेरी किस्मत अच्छी है घोड़े की। भेड़िया ने संसार के सभी वन्य जीवों की रक्षा का संकल्प लिया हुआ है, वरना अपनी खाली पंजों से मैं तुझे चीर डालता। अपनी हिंसकता पर इतना घमंड, तेरे जैसे हिंसक पशु के गले में पट्टा डालना ही चाहिए। भेड़िया के वचन से कुपित होकर उस पर आक्रमण करते अश्वराज का ध्यान भेड़िया की पूंछ की ओर बिल्कुल नहीं था, जो कि शिकार फंदे की तरह अश्वराज के चारों खुरों के इर्द गिर्द कस रही थी। भेड़िया ने अपनी पूंछ को एक जोरदार झटका दिया और अश्वराज के पैरों तले धरती की शक्ति चली गई। योजना कामयाब रही। मेरे उकसाने से कुपित होकर मुझ पर आक्रमण कर बैठा। इसका पूरा ध्यान मुझ पर था, इसलिए इसे मेरी पूंछ की फंदा नज़र नहीं आया। काजीरंगा की पुरानी कहावत है, भेड़िया से ज़्यादा उसकी पूंछ से सावधान रहो। अब इसके उठने से पहले मेरे पास एक सेकंड का सौवां हिस्सा है इस पर सवार होने के लिए। इसके खूर बंधे हुए हैं और अपनी पीठ की ओर यह इस अश्वरूप में वार नहीं कर सकता। यही मौका है मुझसे इसकी पीठ पर यह काठी बांधनी होगी और यह लगाम कसनी होगी। और इसी के साथ यह स्पर्धा जंगल के जल्लाद भेड़िया ने जीत ली है। बहुत खूब, भेड़िया भेड़िया। ओ, यह कैसी ऊर्जा जो काठी और लगाम से निकलकर मुझमें समाहित हो रही है। यह युगम क्षेत्र भी जीवन की तरह है श्रीमान भेड़िया, और यहाँ की स्पर्धा है जीवन के अनुभवों की तरह। जैसे जीवन के अनुभव चाहे प्रिय हो या कटु, या तो शक्ति देते हैं या तो सीख, वैसे ही सर्वनायक की प्रत्येक स्पर्धा जीतने और हारने वाले दोनों ही प्रतिभागियों को या तो शक्ति देता है या सीख। आशा करता हूँ अपनी पराजय से अश्व सम्राट ने उचित सीख ली होगी। निसंदेह मैंने सीख ली है कि द्वंद्व में आपकी बड़ी से बड़ी शक्ति पर प्रतिद्वंदी की छोटी से छोटी शक्ति भी भारी पड़ सकती है, यदि उसकी ओर आप बेपरवाह हो। यदि अश्व सम्राट ने सीख प्राप्त की है तो आपको भी शक्ति अवश्य प्राप्त हुई होगी भाटी का शिष्य। और वह शक्ति क्या है? ब्रह्मांड के सभी घोड़ों को काठी और लगाम कसने की शक्ति।
हा हा हा, यह तो समय ही बताएगा। फ़िलहाल आपकी अगली स्पर्धा का समय अवश्य हो गया है। अगली स्पर्धा आरंभ करवाओ अवधि। जो आज्ञा युग श्रेष्ठ। इस स्पर्धा हेतु अश्व सम्राट और उल्फा पुत्र को मेरे साथ चलना होगा। धरती के उपग्रह चंद्रमा पर। यह चंद्रभूमि बनेगी आपकी इस स्पर्धा का केंद्र। चंद्रमा के रहस्यमय उपग्रह फोबोस और मोबोस होंगे इस स्पर्धा के आधार। फोबोस और मोबोस के बारे में जानने के लिए पढ़िए कोबी और भेटिया। चंद्रमा के उपग्रह फोबोस और मोबोस, जिनके अस्तित्व, जिनके शक्तियों से मानव अब तक अनभिज्ञ है। मैं फोबोस और मोबोस का आह्वान करती हूँ। अब तक अशरीर इन शक्तियों ने युगों युगों के तप के पश्चात दो अजय शरीर का निर्माण तो कर लिया है, परंतु उनके द्वंद्व का परिणाम अभी भी नहीं निकला है। जहाँ मोबोस की शक्तियाँ सौम्य हैं, विचारशील हैं, वहीं फोबोस की शक्तियाँ विध्वंसक और असहिष्णु से परिपूर्ण हैं। मानव हो या पशु, इनकी शक्तियाँ का प्रभाव सभी पर होता है, परंतु यह सबसे अधिक प्रभावित करते हैं पशु मानव को, क्योंकि प्रत्येक पशु मानव के भीतर फोबोस और मोबोस की शक्तियाँ विद्यमान हैं। फोबोस और मोबोस की शक्तियाँ, जिनका प्रयोग कर गुरुराज भाटिका ने मेरे पशु रूप कोबी और मानव रूप भेड़िया को अलग कर दिया था। कैसे भूल सकता हूँ इनकी शक्तियों को, और कैसे भूल सकता हूँ अपनी जेन को, जेन के बलिदान को, मेरी जेन जिसने अपना जीवन मेरे सर्वस्व पर लुटा दिया था। गुरुराज भाटिका द्वारा छल पूर्वक मुझे दो हिस्सों में बांट दिए जाने पर भी जेन का प्यार कभी नहीं बटा। मेरे मानव और पशु रूप से एक समान रूप से प्रेम किया जेन ने, और दो हिस्सों में बट गए मेरे वजूद को संपूर्ण करने के लिए अपने अप, उसने अपना अस्तित्व मिटा दिया। और दो हिस्सों में बढ़ गए मेरे वजूद को संपूर्ण करने के लिए उसने अपना अस्तित्व मिटा दिया। जानने के लिए पढ़े कोबी और भेड़िया, बलि, कुठार, वनरक्षक, शापित राक्षस व आहुति। आप किस सोच में डूब गए जंगल के जल्लाद? क, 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 कुछ नहीं, मैं सिर्फ उस स्पर्धा के बारे में ही सुनने को इच्छुक ही जिसमें अश्व मानव को धूल चटा सकूं। मेरी सौम्यता को मेरी कमजोरी ना समझ भेड़िए। बहुत घमंड है तुझे अपनी हिंसकता पर। तेरा यह घमंड आज अश्वराज चूर चूर करेगा रहेगा। आप दोनों को यह अवसर अवश्य मिलेगा जब अश्वराज की सौम्य शक्ति और भेड़िया की हिंसकता का टकराव एक दूसरे से होगा, क्योंकि अनंत काल से मोबोस की सौम्य शक्तियों का टकराव फोबोस की हिंसक शक्तियों से होता रहा है, परंतु कभी इसका कोई परिणाम नहीं निकला, क्योंकि इन दोनों शक्तियों के परिणाम के लिए एक शरीर की आवश्यकता है। अब समय आ गया है जब यह परिणाम निकलेगा। अश्व सम्राट अश्वराज मोबोस की सौम्य शक्तियों का प्रतिनिधित्व करेंगे और जंगल का जल्लाद भेड़िया फोबोस की हिंसक शक्तियों का। यह चंद्रमा की धरती ही आपका रण क्षेत्र होगी और इस स्पर्धा का परिणाम किसी एक की पराजय से ही होगा।
तो देर किस बात की है, शिकार शुरू करते हैं। भूखे शिकारी कुत्ते अक्सर अपने उन्माद में मुँह तड़ा बैठते हैं। आज नहीं घोड़े, आज तोड़ने चीरने फाड़ने का काम सिर्फ़ भेड़िया करेगा। उफ, एकाएक भेड़िया की आक्रामकता और हिंसकता बहुत बढ़ गई है। यह वाकई किसी पागल भेड़िया की तरह उन्मादित हो रहा है, जबकि मेरे प्रहार इतने सौम्य रहे हैं कि इसे चोट ही नहीं पहुँच रही। उफ, शरीर में ज़बरदस्त खिंचाव महसूस हो रहा है। हिंसकता मेरे दिमाग पर हावी होती जा रही है। शरीर में असहनीय खिंचाव हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि मेरे शरीर दो हिस्सों में बट जाएँगे। ओ नहीं, क, क, कहीं फिर फिर से तो नहीं आ रहा। प्रथम अध्याय समाप्त। द्वितीय अध्याय आरंभ त्रिमुंड। धरती पर विशाल हिंद महासागर को सर्वमंथन द्वारा का कार्य विस्तृत ब्रह्मांड रक्षक और इन्वेजन कंट्रोल यूनिट आईसीयू के बीच पूरी ज़ोर थी पर था। दम लगा के हई इच्छा, परंतु एक पक्ष का ज़ोर दूसरे के सामने ढीला पड़ रहा था। हुफ, आह, क्या हुआ रोबो? मेरी बीमारी म, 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 मैं शारीरिक रूप से इतना सक्षम नहीं कि मैं मंथन जारी रख सकूँ। इस मंथन में वैसे भी मैं संतुलन नहीं है। विस्तृत ब्रह्मांड रक्षकों का बल हम सभी के मुकाबले कहीं अधिक है। मैं इसकी बात से सहमत हूँ। यही कारण है कि मंथन सही ढंग से नहीं हो पा रहा है। मेरे शरीर के धधकते शोले भी समुद्र को मत्ते मत्ते कुचली हुई सिगरेट के समान हो रहे हैं। यह लोग सत्य कह रहे हैं महात्मन। किरगी, सामरी, जिंगालू और पंचनाग के शारीरिक बल के आगे रोबो, मैं, मिस्किलर या फरसा, हैमर, अंगारा और टाइफून नहीं कहीं नहीं टिकते। हम भी यह असंतुलन महसूस कर रहे हैं ना गिना। इस असंतुलन के कारण ही अब तक मंथन में से मात्र एक अशुद्ध शक्ति निकलती है। जब तक समुद्र मंथन से समस्त अशुद्धियाँ अशुद्ध शक्तियों के रूप में नहीं निकल जाती, तब तक उस महाशक्ति की उत्पत्ति नहीं होगी जो महारावण का संहार कर सके। और इस असंतुलन की वजह से अशुद्ध शक्तियाँ बाहर नहीं आ पा रही। हमें और शक्तिशाली महाखलनायकों को इस मंथन में सम्मिलित करना होगा। पर यह होगा कैसे? जितने भी महाखलनायकों से हमें संपर्क साध पाए उन्हें हम बुला चुके हैं। इनसे कोई अपेक्षा करना व्यर्थ है। ये सब तो इस चक्कर में होंगे कि समुद्र मंथन से अमृत निकले और ये गटक जाएँ। यह अमृत गटकने वाली बात इस सांप जैसी टोपी वाले को कैसे पता चली? वह टोपी नहीं, सर्पमुख है। बेवकूफ नाग, तेरी तो दुम भी नहीं है कि वो बोलूं तेरी अकल तेरी दुम में है। अगर मंथन ही नहीं हो पाएगा तो अमृत क्या, अमृत का खाली कटोरा भी नहीं निकलेगा। जीवा समाल टकलू, अब तो यह सिद्ध बात है कि विस्तृत ब्रह्मांड रक्षकों की शक्ति के आगे तुम लोग तिनके समान हो। कहीं ऐसा ना हो कि हम में से कोई क्रोध में हुंकार भर दे तो तुम्हारे कलेजे काम करना बंद कर दें। दोनों पक्ष अपने मुँह बंद करो, अन्यथा तुम सबकी चटनी बनाएगा अडिग।
कोशिश करके देख ले बंदर की औलाद, ताकतवर तो बैल भी होते हैं, पर कोल्हू जीतने जोतने के अलावा किसी योग्य नहीं होते। इस व्यर्थ प्रलाप का कोई औचित्य नहीं है अभी। हम में से कोई भी सर्वमंथन रोक नहीं सकता। हमें कोई ऐसी ऐसा चाहिए जो अपनी शक्ति से शक्तिशाली महाखलनायकों से संपर्क साध सके और उन्हें इस मंथन से जोड़ने के लिए सहमत कर सके। मैं तुम लोगों की इस समस्या का समाधान कर सकता हूँ। मैं हूँ काले जादू और तामसिक तंत्र विद्या का महागाता तांत्रिक तंत्र। इसके पास से तो तीव्र तामसिक ऊर्जा का क्षरण हो रहा है। ऐसी तामसिक प्रवृत्ति वाले शख्स की सहायता मंथन के लिए लेना उचित ना होगा। क्यों? यदि हम एक दानव की सहायता ले सकते हैं तो एक तांत्रिक की क्यों नहीं? मैंने इस तांत्रिक तंत्र के बारे में उड़ती उड़ती खबरें सुनी है। अपनी तांत्रिक शक्तियों से इसने नागराज और उस चिकने छोरे, क्या नाम है उसका? हाँ, ध्रुव, दोनों को पानी पिला दिया था। जानने के लिए पढ़े नागराज और सुपर कमांडो ध्रुव का पूर्व प्रकाशित विशेषांक वर्तमान। निंजादेव किर्गी की बात भी अपनी जगह सही है। यदि तुम सभी महाखलनायकों पर विश्वास करने का खतरा उठाया जा सकता है तो इस पर फ़िलहाल के लिए भरोसा करने में कोई बुराई नहीं है। ठीक है तंत्रता, हमें तुम्हारा प्रस्ताव स्वीकार है। अपनी क्रियाएँ आरंभ करो और महाशक्तिशाली तामसिक शक्तियों को यहाँ बुलाओ जिससे कि यह सर्वमंथन संपन्न हो सके। इस बात से अनभिज्ञ कि उनका यह निर्णय आने वाले समय में कितनी भारी पड़ने वाला था, महात्मा कालदूत ने तंत्रता की सेवाएँ लेना स्वीकार कर ली। जो आज्ञा महात्मन, अवश्य बुलाऊँगा शक्तिशाली तामसिक शक्तियों को और यह सर्वमंथन संपन्न भी कराऊँगा, तभी तो मेरे उद्देश्य की पूर्ति होगी। जितनी तामसिक शक्तियाँ अभी इस धरती पर विचर कर रही है वे सभी मेरे अधीन होगी और इस धरती का नया भगवान, नहीं नहीं, नया शैतान बनूँगा मैं। शीघ्र ही तंत्रता का तांत्रिक जाल वातावरण में फैलने लगा। धरती पर बढ़ती पाप ऊर्जा ने हर एक पापी की शक्तियों को बढ़ा दिया था, तंत्रता की भी। तंत्रता का तांत्रिक जाल संसार भर के ऊपर फैल रहा था। लेकिन तंत्रता अकेले नहीं था जो अपनी शक्तियों का विस्तार करने की चेष्टा कर रहा था। धरती पर बड़ी पाप ऊर्जा का फ़ायदा कई और पापी भी उठाने में व्यस्त थे। उस स्थान से कई सौ मील दूर ये महापापी भी ऐसे ही अभियान में जुटे थे। आ जाओ मेरे अनुयायियों, मेरे भक्तों, तुम्हारा भगवान आज़ाद है, अपने भगवान के पास आओ। मेरे सेनाधिपति फायरी के रक्त स्नान के बाद ईरी और इसके सभी प्रेत मेरे अधीन हो चुके हैं। एक बार मेरे अनुयायी भी आ जाएँ, फिर ड्रैकुला इतना सशक्त होगा कि धरती पर रक्त पिपासुओं का साम्राज्य स्थापित कर उनका खुदा बना जाएगा।
तू तो ऐसे बोल रहा है जैसे हम लोग तेरे तीमारदारी के लिए मृत्युलोक से दोबारा धरती पर आए हैं। धरती पर दो भगवान नहीं हो सकते। मेरी वैम्पायर इंद्रियों को पता चल चुका है कि पूरी पृथ्वी के मानव धरती के नीचे हैं। मेरे अनुयायियों में से एक भी उन तक पहुँच गया तो सारी आबादी मेरी गुलाम होगी। बता तू और तेरी यह मरी हुई सेना हमारा मुकाबला कैसे करेगी?